हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे Java plus DSA plus interview preparation course by KunalKushwaha। ठीक है, तो पहले तो कंट्रोवर्सी वगैरह सब साइड में रखते हैं और स्टडी को साइड में रखते हैं, तो कंट्रोवर्सीज को ध्यान ना दें, आप स्टडी पे ध्यान दें। तो इस कोर्स की मैं आज बात करने वाला हूँ। इस कोर्स के लिए कमेंट सेक्शन में मुझे काफ़ी बार पूछा गया था पहले भी रिव्यू करने का, लेकिन काफ़ी कम वीडियोस आए थे तब, तो अभी थोड़े अच्छे खासे वीडियोस हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि अब मुझे रिव्यू इसका कर देना चाहिए। जो भी बिगिनर हैं और DSA चालू करना चाहते हैं तो इसका मैं रिव्यू कर देता हूँ। ठीक है, और आपको मैं बता देता हूँ कि कैसा कैसा क्या होने वाला है। अगर आप बिगिनर हैं तो आप स्टार्ट कर सकते हैं, या कोई अल्टरनेटिव रिसोर्सेज इसके साथ अगर आपको फॉलो करने हैं तो क्या होने वाले हैं, तो सबका डिस्कस हम करते हैं। तो सबसे पहले तो hands down for this guy KunalKushwaha, because this course is really beautiful. मैं फर्स्ट लाइन में ही बोल देता हूँ, बहुत ही बहुत अच्छा कोर्स बनाया है, बहुत एफर्ट्स लगाए हैं, वो दिखता है। ये इतना करना किसी के लिए भी एफर्ट लगाना आसान चीज़ नहीं है। फर्स्ट रिस्पेक्ट फॉर हिम, बहुत अच्छा काम किया है। ठीक है, दूसरी चीज़ अब मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर जी जो कंप्लीट सिलेबस कवर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पर साथ में आपको नोट्स भी मिल जाएंगे और असाइनमेंट्स भी मिल जाएंगे। तो that is very good, very good, या रियली बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए गए हैं। हैंड रिटन नोट्स भी आपको मिलते हैं, जैसे मैंने एरेज खोला तो एरेज में आप देख सकते हो hand written notes on arrays and arrays PDF ये आपकी लिखी हुई है। ठीक है, तो ये सब आपको मिल जाएगा कोर्स में ही। तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छे एफर्ट्स किए गए हैं इस चीज़ में। तो ये बात तो हो गई, यहाँ पर असाइनमेंट्स और नोट्स वगैरह आप यहाँ सारे एक्सेस कर सकते हो। अब मैं बात कर देता हूँ इसके कोर्स की। ठीक है, तो कोर्स को मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ। सबसे पहले जावा, फिर ऊप्स और DSA. ठीक है, तो तीन पार्ट्स में मैंने इसको डिवाइड किया है। सबसे पहले मैं चालू करता हूँ जावा से। जो इनने जावा स्टार्ट करी है वो बिल्कुल स्क्रैच से चालू करी है, डेफिनेटली करी है। अब आपको पढ़ना चाहिए कि नहीं, अगर आप डेफिनेटली बिगिनर हो तो आप इनके साथ जा सकते हो, बहुत अच्छा पढ़ाया गया है। लेकिन जैसे मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मैंने जावा जिससे पढ़ी थी वो मैं आपको शो करता हूं। आप कह सकते हो मैं थोड़ा सा बायस्ड हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे डेफिनेटली जावा इनसे बेटर किसी की नहीं लगती। उसका मैं रीज़न बताऊंगा आपको। डेफिनेटली kunalKushwaha ने बहुत बहुत अच्छी जावा पढ़ाई है, लेकिन मैं जैसे आपको बोल रहा हूँ थोड़ा सा बायस्ड मैं हो सकता हूँ क्योंकि मैंने इनसे खुद पढ़ी है। अब मैं आपको बताता हूँ, टोटल 203 वीडियोज़ हैं दुर्गा सर की जावा के ऊपर, एंड आप देख सकते हो वन आवर से ऊपर वीडियोज़ हैं। अब आप कहोगे यार इतना ज़्यादा टाइम लग जाएगा फिर तो हमको सीखने में कि मतलब वन आवर से ऊपर वीडियो या तो फिर पकाते होंगे या फिर बहुत स्लो पढ़ाते होंगे। ऐसा कुछ नहीं है, मैंने पढ़ा हुआ है और definitely he is a he is a legend. Okay, बहुत बहुत प्यारी जावा इनने पढ़ाई हुई है, मैं आपको क्या ही बताऊं। आप kunalKushwaha से भी ज़रूर पढ़ सकते हैं, कोई भी मुझे इशू नहीं है, लेकिन मैं आपको एक अल्टरनेटिव रिसोर्स और बता रहा हूँ, ठीक है, जिससे आप ज़रूर पढ़ सकते हो और आपकी जावा बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। ठीक है, वो है Java tutorial by Durga sir. मैंने इनसे पढ़ी और मुझे तो मतलब मज़ा आ गया था, मज़ा आ गया था। मतलब अगर इनसे पढ़ लिया और इंटरव्यू आपका नहीं क्लियर हुआ, पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है अगर जावा का इंटरव्यू अगर क्लियर ना हो पाए। आप देख सकते हो कितनी वीडियोज़ हैं और वो भी एक आवर से ऊपर की, ठीक है। तो और मतलब ये इतनी बड़ी बात थी, मैंने इतना बड़ा कोर्स एक डेढ़ महीने में ख़त्म कर दिया था। सोच रहे हो आप मतलब मैं कितने डेडिकेटेडली पढ़ता हूँ। सेकेंड सेमेस्टर में था तब मैं, तब मैं पढ़ता था इनसे, ठीक है। तो ये तो बात हो गई जावा की। KunalKushwaha ने भी डेफिनेटली बहुत अच्छी जावा पढ़ाई है, क्रिस्प है, अच्छी है, सब चीज़ें समझाई हैं, बहुत बहुत definitely a very good work, okay. उसके बाद यहाँ तक तो यही चला है, introduction to array and array list. यहाँ से, हाँ, यहाँ से मैं डेफिनेटली थोड़ा सा पिकअप करना चाहूँगा। Linear search, binary search. Binary search is a very important topic for the interviews और बाइनरी सर्च ने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, ठीक है। लेकिन binary search in the two D arrays, इसकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस टॉपिक की, खासकर मैं आपको बताता हूँ। ये वाला ठीक है, ये जो फोर आवर की वीडियो है बाइनरी सर्च इंटरव्यू क्वेश्चंस, इसके भी, भी कहूँगा। फर्स्ट चीज़ तो मैं ये कहूँगा कि आप किसी से भी ऐसा एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट मत करो कि वो आपको हर क्वेश्चन करके कराने वाला है। कॉन्सेप्ट्स बताए जा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि आपको सारे क्वेश्चन ही बता दिए जाएंगे कैसे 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 सॉल्व करने हैं। अगर आपको उस वे में जाना है कि आपको सारे ही क्वेश्चन करने हैं, अगर आपको अपनी ब्रेन स्टॉर्मिंग नहीं करनी है, तो आप पैप कोडिंग को प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि डेफिनेटली उनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं हर टॉपिक पर। हर टॉपिक के पे उनने अच्छे से दबा के क्वेश्चंस करा रखे हैं। साथ में ही Sumit sir is a great teacher, okay. तो अब मैं KunalKushwaha की बात करूं तो KunalKushwaha ने भी डेफिनेटली बहुत अच्छा पढ़ाया है। मेरे को इनका सबसे अच्छा लगता है। आपको दो सेकंड भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। बहुत क्रिस्प है, अच्छी नॉलेज है, मैंने खुद पढ़ के देखा, बहुत डेफिनेटली डेफिनेटली शानदार कंटेंट है, ये मैं कह सकता हूँ, ठीक है। और हाँ, खासकर मैं कहूँगा binary search in two D R S, this is a little bit tricky topic. मैं ज़रूर कहूँगा मुझे थोड़ा सा ट्रिकी लगता है कि आपको खुद पे भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अच्छे से, ठीक है। तो ऐसा नहीं है जितना हमने पढ़ा लिया पढ़ के बैठ गए, आपको डेफिनेटली प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। कुणाल ऑल्सो नो that कि अकेले पढ़ने से कुछ नहीं होगा, आपको साथ में भी कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे अपने कॉन्सेप्ट्स को पूरा करने के लिए, क्योंकि जो हम चीज़ पढ़ लेते हैं वो तो ठीक है कि हमने ये चीज़ पढ़ ली, लेकिन आपको वो चीज़ कितनी समझ में आई वो आपको ऐसे समझ में आएगा कि आप उसके ऊपर दस क्वेश्चन और सॉल्व करके देखो और आप देखो कि आप पे हो रहे हैं कि नहीं। अगर मैं साइट कहूँ, इंटरव्यू के थॉट प्रोसेस से जा रहे हो आप, लीट कोड और इंटरव्यू बिट आप प्रेफर कर सकते हो। कॉम्पिटिटिव कोडिंग साइड से जा रहे हो तो मैं कहूँगा कि हैकर रैंक्स पे आप, हैकर रैंक पे मीडियम हार्ड डिफिकल्टी आप लगाओ और उस पर जाके आप टॉपिक्स वाइज सॉल्व करो, मेरे हिसाब से वो काफ़ी सही है, ठीक है। वरना आप कोड शेफ कोड फोर्सेस को भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये मेरा सजेशन है। Sorting algorithm is very good. Again मैं ये कहूँगा कि sorting algorithm is very good, but इसमें काफ़ी कुछ और ऐड किया जा सकता है। जितना इनने बताया शॉर्ट क्रिस्प बहुत अच्छा है, लेकिन काफ़ी कुछ इसमें ऐड किया जा सकता है, वो आपको डेफिनेटली खुद से एक्सप्लोर करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, देखो अगर आप बिल्कुल ही आपको अगर डीप, डीप डाइव में घुसना है, मैंने क्या ना काफ़ी सारे रिसोर्सेज से अपने सेमेस्टर्स में पढ़े हैं, तो मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर सकता हूँ। तो मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे कि आपका था मर्ज सॉर्ट्स, ठीक है।
मर्ज सॉर्ट। अब मैं डालता हूँ इस पर रविंद्र बाबू, ठीक है। अब इनने पूरा तो नहीं करा रखा, डेफिनेटली मुझे पता है, लेकिन अगर आप जैसे इनसे अगर पढ़ोगे तो डेफिनेटली ये और ज़्यादा डेप्थ में है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इनने डेप्थ में पढ़ाया था इस चीज़ को जब मैंने पढ़ा था, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कराए हैं, बहुत ज़्यादा डेप्थ में कराए हैं, तो आप डेफिनेटली और रिसोर्सेज को भी फॉलो कर सकते हो साथ में। मैं कह रहा हूँ कि बिल्कुल आप इस कोर्स से ही पढ़ो, बहुत अच्छा है, लेकिन ऐसा मत करो कि भाई आंखें एक ही तरफ लगा रखी हैं, थोड़ी सी दो चार ऑप्शंस आपको और भी एक्सप्लोर करने चाहिए, तो आपको वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो, तो selection sort, insertion, insertion sort अगर मैं कहूँ तो देखो स्पेसिफिकली, अब जैसे आप लोग अगर बिगिनर हो तो आपको नहीं पता होंगे इतने रिसोर्सेज, लेकिन मुझे पता है, मैं बता देता हूँ। जैसे इन इंसर्शन सॉर्ट है, मैं आपको एक बार अप्लाइड का दिखाता हूँ, ठीक है। तो अगर आप अप्लाइड पे जाओगे, गेट अप्लाइड पे जाता हूँ मैं, GATE, GATE applied data structures, इनका ये चैनल है, ठीक है। वैसे इनका पेड कोर्स है, लेकिन इन्होंने काफ़ी वीडियोस फ्री में डाल रखी है, 98 वीडियोस लगभग। तो अगर मैं इसमें जाऊं तो आपको, अगर आप सॉर्टिंग ही देखोगे, आप सॉर्टिंग देखोगे कितनी इन डेप्थ समझाई गई है, आप देखोगे पूरी सॉर्टिंग ही सॉर्टिंग भरी हुई है यहाँ पे। यहाँ से एनालाइजिंग सॉर्ट, ठीक है। मैंने, और definitely he is the one of the best teacher, a legend. ये, अ, ये जो सर हैं, अ, अप्लाइड वाले, बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है। तो श्रीकांत सर, तो डेफिनेटली अब आप देख सकते हो कि कितनी चीज़ें सॉल्व कराई हैं। क्विक सॉर्ट पे ही आप देख सकते हो कितनी सारी वीडियोस हैं, कितनी सारी वीडियोस हैं। तो आप इन ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर साथ में जरूर करना, लेकिन आप एक बेस कोर्स ले लो, जैसे आपने ये कुणाल का ले लिया तो ये बेस कोर्स है, ठीक है, ही is definitely good. अब मैं, अ, और नीचे आता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। Okay, so recursion and back tracking. So definitely ये जब मैं पढ़ता था तो मुझे ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी लगता था। Obviously this topic is very tricky, recursion and back tracking, hands down for this man. बहुत अच्छा कराया है, बहुत अच्छा इस टॉपिक को उन्होंने समझाया है। रिकर्जन, बैक ट्रैकिंग काफ़ी काफ़ी डेप्थ में समझाया है। एंड अगर मैं यूट्यूब पे बात करूँ तो इसके अल्टरनेटिव में मुझे कोई और अच्छा रिसोर्स नहीं लगता रिकर्जन बैक ट्रैकिंग का। Pep coding is definitely good, but KunalKushwaha has set a another, another level of back tracking and recursion, I can say. बहुत बहुत अच्छा पढ़ाया है, ठीक है, recursion and back tracking. Pep coding का भी बहुत अच्छा है, लेकिन KunalKushwaha definitely very good, ठीक है। उसके बाद ऊप्स, या ऊप्स के लिए आप बिल्कुल kunal kushwaha को कंसीडर करो। बहुत मतलब आपके Interview के हिसाब से मैंने इनकी वीडियो से ज़रूर पढ़ के देखा था, मतलब अपने Interview के लिए नहीं, ऐसे ही मतलब रिव्यू के लिए पढ़ के देखा था। तो ऊप्स तो बिल्कुल आपसे एक, आप जो एक्सपेक्ट कर सकते हो Interview में, डेफिनेटली मैं गारंटी दे सकता हूँ कि इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। बहुत बहुत अच्छे एफर्ट्स हैं और जितने भी कोर्सेज हैं मैं कह रहा हूँ आप बिल्कुल साइड में रख सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं कहीं और जाने की। OOPS very good, very very good, बिल्कुल आप जा सकते हो ऊप्स को इस कोर्स की तरफ, ठीक है।
या अब लास्ट दो वीडियो बची हैं लिंक्ड लिस्ट, जो अभी जस्ट चालू करी जब मैं रिव्यू कर रहा हूँ। सो लिंक्ड लिस्ट के लिए I am surprised, I am really surprised, क्योंकि जब ये वाली वीडियो आई थी I was like हाँ ठीक है ठीक है, सिंगली डबल लिस्ट। जब ये वाली वीडियो I, this is three hours eight minutes long video, you can see, मतलब लिंक्ड लिस्ट पे भी इतना डीप गया है लड़का, मतलब मज़ा आ गया बहुत। मतलब क्योंकि जब मैं पढ़ता था तो इतने रिसोर्सेज बिल्कुल नहीं थे डेफिनेटली। मुझे तीन साल पहले की मैं आपको बता रहा हूँ, मैं तब पढ़ता था, और तब जैसे हम पढ़ते थे तो माई कोड स्कूल था एक चैनल, तो उससे थोड़ा बहुत हम पढ़ लेते थे, या फिर बुक्स में हम ब्रेन स्टॉर्मिंग करते थे, इतने अच्छे रिसोर्स नहीं थे। लेकिन this is really really good. Link list पे इससे अच्छा वीडियो पूरे यूट्यूब पे मैं कह रहा हूँ कि अवेलेबल नहीं है, डेफिनेटली गुड। अगर मैं ओवरऑल अब मैं कोर्स की बात करूँ, मैं समराइज़ करता हूँ चीज़ों को, ठीक है। वैसे तो आपको समझ में आ गया होगा। कमी की अगर मैं बात करूँ तो अभी तक मुझे वैसे कोई खास कमी कोर्स में लगी नहीं। आपको पता है मैं रोस्ट भी कर देता हूँ, लेकिन इस कोर्स में कोई भी कमी मुझे लगती नहीं, तो मैं क्या ही कहूँ, क्योंकि कंट्रोवर्सीज वगैरह सब एक तरफ है और स्टडी एक तरफ है। स्टडी में बात करूँ तो मुझे कोई कोई ख़ास कमी लगती नहीं है, and he is really doing a very good work. अगर मैं समराइज़ करूँ तो आप इसको एक बेस कोर्स की तरह ले सकते हो, बेस कोर्स क्या फुली कोर्स की तरह ले सकते हो, लेकिन डेफिनेटली आपको कुछ चीज़ें और देखनी पड़ेंगी, जैसे कि कुछ टॉपिक्स हैं जैसे कि सॉर्टिंग वगैरह, तो आप उस पर खुद से काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़, आपको एक पिट्ठू नहीं बन के रहना है, मतलब एक रिसोर्स फॉलो कर लिया बिल्कुल घोड़े की आँख की तरह, ऐसा नहीं है। आप लीट कोड और इंटरव्यू वेट पे सारे क्वेश्चन आप सॉल्व करो, ठीक है। जैसे कि ऑनलाइन असेसमेंट्स का आजकल लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, जब आप इन पे कंफर्टेबल हो जाओ सो आप कोड फोर्सेस पे भी मूव कर सकते हो, ठीक है। ये आपको करना ही पड़ेगा। अगर आपको डेफिनेटली, मैं ये नहीं कह रहा जॉब चाहिए, क्योंकि मतलब Data Structures मुझे भी आता है, लेकिन मैंने कभी जॉब के लिए नहीं पढ़ा है Data Structures, कभी भी नहीं पढ़ा। मुझे अच्छा लगता है Data Structures पढ़ना, प्रॉब्लम सॉल्व करना, इसलिए मैंने Data Structures पढ़ा है। तो लीट कोड इंटरव्यू बिट के बाद अगर आपको और चैलेंजेस चाहिए तो आप कोड फोर्सेस पे भी जा सकते हो, ठीक है। और फिर उसके बाद ये कोर्स हो गया। और साथ ही में मैं आपसे कहूँगा कि दो तीन चैनल मैं आपको और बताता हूँ, उनको आप एज अ अल्टर देखो, जैसे कभी आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई, ठीक है, तो आप जा सकते हो। जैसे जावा है, जावा के लिए आप जा सकते हो दुर्गा सर पे, जो मैंने आपको दिखाया था, दुर्गा सर पे आप जा सकते हो, ठीक है। Data Structures के लिए आप पैप कोडिंग पे जा सकते हो and take you forward, Striver का चैनल, यहाँ आप जा सकते हो, ठीक है। और अभी रिसेंटली दो तीन कोर्स और Data Structures के चालू हुए हैं, लेकिन मैं अभी कुछ नहीं कह सकता क्योंकि अभी काफ़ी रिसेंट है, आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, लेकिन काफ़ी रिसेंट है, मैं कुछ ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता। तो ये दो चैनल मैं आपको कह सकता हूँ कि आप Data Structures पर डेफिनेटली जा सकते हो। अगर आपके कोई माइंड में तीसरा चैनल है, जैसे कि टेक डोज भी है, काफ़ी काफ़ी अच्छा एक्सप्लेन करते हैं, तो आप उन पर भी डेफिनेटली मूव कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि साथ में दो तीन रिसोर्स लेके चलना ज़रूरी है, ठीक है। ऊप्स पर मैं कहूँगा कि ऊप्स पर आप एक बार kunal kushwaha से करो, और उसके बाद लव बब्बर का ऊप्स का road map is really good. अगर आपको रिवाइज चाहिए तो आप जैसे प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन वगैरह आपने यहाँ से सीख लिया तो आप यहाँ पर जा सकते हो ऊप्स के रोड मैप पे अगर आपको बार बार रिवाइज करना है, ठीक है। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कोई तीसरे रिसोर्स पर जाने की ज़रूरत है। I think this clarity is enough, क्योंकि मैंने खुद वीडियोस से पढ़ के देखा है, मेरे को ऐसा कोई कमी ही नहीं लगी, तो मैं क्या ही बोलूँ, क्योंकि मैं कुछ निकाल तो सकता नहीं अपने मन से। So this is all about the course review and definitely आपके और भी कुछ कमेंट्स थे, मैं आपको बताता हूँ कोर्स रिव्यू के बारे में। वो थे कोड स्टूडियो का कोर्स और वेब कोडिंग के कोर्स के रिव्यू की भी मेरे पास बात आई थी, और दो तीन है वो भी मेरी लाइन में है, लेकिन सब धीरे धीरे करेंगे आराम आराम से। So thanks for watching and definitely subscribe for our channel अगर आपको ऐसी वीडियोस चाहिए तो। Thank you.